हेलो दोस्तों, my name is Shubham Soni, welcome to my channel DJ classes. आज हम इस वीडियो में तुलसीदास जी का जीवन परिचय और उनकी रचनाओं के बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। तुलसीदास जीवन परिचय। तुलसीदास जी हिंदी काव्य के श्रेष्ठ कवियों में से एक हैं, जिनकी रचनाओं का अध्ययन क्षेत्र अत्यंत व्यापक है। इन्होंने अपनी रचनाओं द्वारा हिंदी काव्य जगत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। महाकवि तुलसीदास जी का जन्म बांदा जिले के राजापुर नामक गांव में सन 1532 ईस्वी में हुआ था। कुछ लोग इनका जन्म स्थान एटा जिले के सोरो नामक स्थान को मानते हैं। ये सरयू पारीण ब्राह्मण थे। इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे और माता का नाम हुलसी था। अभुक्त मूल नक्षत्र में जन्म होने के कारण इनके माता पिता ने इन्हें त्याग दिया था। स्वामी नरहरिदास ने इनका पालन पोषण किया था। काशी के शेष सनातन नामक विद्वान इन्हें वेदों पुराणों आदि ग्रंथों का ज्ञान कराया था। इनका विवाह दीनबंधु पाठक की कन्या रत्नावली से हुआ था। वे पत्नी के प्रेम में बहुत अनुरक्त रहते थे कि पत्नी के उपदेश से ही इनके मन में वैराग्य उत्पन्न हुआ। इनका जीवन काशी, अयोध्या और चित्रकूट में अधिक व्यतीत हुआ। इनकी मृत्यु काशी के अस्सी घाट पर सन 1623 ईस्वी में हुई। तुलसीदास जी की रचनाएं। गोस्वामी तुलसीदास के निम्नलिखित तेरह ग्रंथ प्रमाणिक माने गए हैं। पहला रामचरितमानस, दूसरा विनय पत्रिका, तीसरा कवितावली, चौथा दोहावली, पांचवा गीतावली, छठवां बरैवै रामायण, सातवां जानकी मंगल, आठवां रामलला नहछू, नौवां वैराग्य संदीपनी, दसवां कृष्ण गीतावली, ग्यारहवां पार्वती मंगल, बारहवां रामाज्ञा प्रश्नावली, तेरहवां हनुमान बाहुक। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। Please like and share this video and subscribe my channel DJ classes.